नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में OnePlus Nord 2 vs Samsung Galaxy A72 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, OnePlus Nord 2 में 6.26 इंच जब की Samsung Galaxy A72 में 6.5 इंच की लेंथ मिलती है बात करें थिकनेस की तो, OnePlus Nord 2 में 0.32 इंच जब की Samsung Galaxy A72 में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है जो की OnePlus Nord 2 से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो, OnePlus Nord 2 में 189 ग्राम्स जब की Samsung Galaxy A72 में 203 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की OnePlus Nord 2 से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, OnePlus Nord 2 में Fluid AMOLED जब की Samsung Galaxy A72 में FHD जोर सम्मल्ड की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, OnePlus Nord 2 में 6.43 इंच जब की Samsung Galaxy A72 में 6.7 इंच मिलती है 2400 मिलता है Screen to Body Ratio, OnePlus Nord 2 में 85.59 प्रतिशत जब की Samsung Galaxy A72 में 84.86 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, OnePlus Nord 2 में 409 पिक्सेल प्रति इंच जब की Samsung Galaxy A72 में 393 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो, OnePlus Nord 2 में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Wide Angle Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Mono Camera देखने को मिलता है और Samsung Galaxy A72 की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की wide angle primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में macro camera देखने को मिलता है बात करें विडियो camera की तो OnePlus Nord 2 में 9 different type के features मिल जाते है और Samsung Galaxy A72 की बात करें तो उसमें 3 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो OnePlus Nord 2 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 6 different features मिलते है और Samsung Galaxy A72 में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो, OnePlus Nord 2 में Mali G77 MC9 जबकी Samsung Galaxy A72 में Adreno 618 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, OnePlus Nord 2 में MediaTek Dimensity 1200 MT 6893 और Samsung Galaxy A72 में Qualcomm Snapdragon 720G मिलता है बात करें RAM की तो, OnePlus Nord 2 में 2 variant देखने को मिलता है, जिसमें 8GB 12GB की RAM मिलती है जबकी Samsung Galaxy A72 में 2 variant देखने को मिलता है, जिसमें 8GB 8GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों फोन में सेम ही दो variant देखने को मिलता है, और दोनों फोन में सेम ही 128GB 256GB की storage मिलती है expandable memory की बात करें तो, OnePlus Nord 2 में नहीं है जबकी Samsung Galaxy A72 में up to 1TB है operating system दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है, बाटरी OnePlus Nord 2 में 4500mAh जबकी Samsung Galaxy A72 में 5000mAh देखने को मिलती है, अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो, OnePlus Nord 2 में 3 colors जबकी Samsung Galaxy A72 में 4 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो, OnePlus Nord 2 में 2 variant देखने को मिलते है जो की 8GB RAM 128GB storage के साथ 3999 रूपीज, 12GB RAM 256GB storage के साथ 3499 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें Samsung Galaxy A72 की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते है जो की 8GB RAM 128GB storage के साथ 3499 रूपीज, 8GB RAM 256GB storage के साथ 3999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं price and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो दोनों फोन में 8, फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है result की तो डिस्प्ले में OnePlus Nord 2 आगे है में कैमरा में Samsung Galaxy A72 आगे है फ्रन्ट, सेल्फी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में OnePlus Nord 2 आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें OnePlus 9R है जो की 43,999 रुपे में मिलता है दुसरा Realme X7 Max है जो की 27,999 रुपे में मिलता है तीसरा OnePlus Nord से 5G है जो की 27,999 रुपे में मिलता है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें OnePlus Nord 2 है जो की 29,999 रुपी में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना